अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? जी आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए अनोखी सी mix sabzi की रेसिपी जो कि आप बहुत ज़्यादा पसंद करने वाले हैं और मुझे दुआ भी देने वाले हैं। दावतों में ज़रूर रखिएगा और मुझे बताइएगा कि आपको रिस्पॉन्स कैसा मिला जब आपने बनाया। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे मैंने अपनी मनपसंद सब्जियाँ रख ली हैं जिसमें लहसुन, Phool Gobi, आलू, गाजर, Shimla mirch और ये केन की कुछ सब्जियाँ हैं और ये मैंने आपको दिखाने के लिए रखी हैं, आप यूज़ कर सकते हैं। मटर भी यूज़ कर सकते हैं और साथ में जो ये मशरूम है, उसके अलावा ये कॉर्न्स हैं, ये भी यूज़ कर सकते हैं। और ये सब फ्रोज़न वेजिटेबल्स हैं, अलग से भी मिलती हैं, ये आप लेके इसको भी यूज़ कर सकते हैं। तो अच्छी अच्छी सी बन जाएगी दावतों के लिए। Palak ये उबाल के रखा हुआ मैंने पीस के, ये भी यूज़ कर सकते हैं। तो चलें देखते हैं मैं क्या क्या यूज़ कर रही हूँ इन mix sabzi बनाने के लिए। और ये बहुत ही अनोखी सी एक mix vegetable है क्योंकि बहुत ही अलग अंदाज से मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। सब्जियाँ जो है वो सर्दियों में बहुत ज़्यादा शौक़ से खाई जाती है और mix sabzi सर्दियों में बस मेरी तो बहुत ही पसंदीदा डिश है। और अगर दावतों में रखेंगे तो बस उसका मज़ा ही दोबाला हो जाएगा। आपका टेबल दस्तरखान जो है ना वो हरा भरा एक तो लगेगा ही लगेगा और रीज़नेबल सी होगी और एक डिफरेंट सी रेसिपी आपको मिलेगी इंशाअल्लाह। प्याज मैंने यहाँ पे कट कर लिया है और बहुत ही कोई थिन से पीसेस slices नहीं किए हैं, नॉर्मल जो हाफ़ इंचेस के होते हैं उस तरह से बस हाफ़ उसकी रफली स्लाइस किए हैं। और उसकी वजह यह है कि हमने बहुत ज़्यादा सा प्याज को जो है ना ब्राउन नहीं करना होता जब हम सब्ज़ी बना रहे होते हैं। लहसुन को भी इसी तरह से मोटे वाले लहसुन है, चाहे पहले मेरा इरादा ये था कि मैं इसको फुल फुल ऐसे ही छोड़ दूँ, मैंने कहा बच्चे खाएंगे नहीं, बहुत सारे लोग नहीं भी पसंद करते हैं और बहुत सारे लोगों को अच्छा लगता है कि लहसुन मुंह में आए, तो मैंने कहा चलो उसको चॉप्ड ही कर लेती हूँ, ज़्यादा बेहतर है। छील लेंगे, छीलने के बाद इसको चॉप कर लें और लहसुन का पेस्ट थोड़ा सा अलग हो जाएगा। लहसुन चॉप्ड की जो अरोमा होती है ना वो डिफरेंट होती है, अलग होती है बहुत ज़्यादा, तो इसलिए बेहतर यह है कि लहसुन को चॉप करके ही डालें। हाँ, अगर आपके पास नहीं है अवेलेबल तो फिर कोई बात नहीं है, आ, फिर आप ये करें कि जी लहसुन को आप पेस्ट डाल दें या गार्लिक जो होती गार्लिक पाउडर होती है वो भी ऐड कर सकते हैं। और बाकी ये कि जितनी भी चीज़ें मैं इसमें इस्तेमाल कर रही हूँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको डिटेल मिल जाएगी। और ये मज़ेदार सी रेसिपी पूरी जितनी आपको ingredients दरकार हों मिल सकती है, आप उसको डबल कर लें या उसको सिंगल कर लें, वो आपकी मर्ज़ी है। जितनी क्वांटिटी मैंने बनाई है उतनी बनाएं तो भी इस सर्व फोर सर्व तो है ये बहुत अच्छी। और यहाँ पे जो है chopped हो गए हैं गार्लिक, आपसे बातें करते करते गार्लिक मैंने थोड़ी ज़्यादा मिकदार में लिए हैं कि इसका अरोमा, इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगता है मुझे ख़ुद। आपको अगर कम चाहिए हो तो थोड़ा कम ले सकते हैं। अच्छा, मैंने यहाँ पे क्या किया है कि सब्जियाँ क्योंकि कट कर रही हूँ ना, तो जो वेजिटेबल जैसे प्याज है, प्याज को फ्राई करना है तो वो अलग रखा है। उसके अलावा जो हार्ड वेजिटेबल्स हैं उसको अलग रखूँगी।
क्योंकि जो हार्ड वेजिटेबल है ना, इनको मैंने ब्लांच करना है, यानी कि बॉयल करना है हल्का सा, ताकि बहुत ज़्यादा गलने में जब टाइम लगाते हैं ना सब्जियां, तो उससे क्या होता है कि एक तो न्यूट्रिशन बहुत ख़राब हो जाता है, और दूसरी बात है कि बहुत ज़्यादा कुक हो रहा है, पक रहा है पक रहा है गोश्त की तरह, और दूसरी बात है कि उसका कलर जो है ना वो बहुत ख़राब हो जाता है। तो यहाँ पे जो जितना भी हार्ड वेजिटेबल है, जिसमें सबसे पहले आलू है उसको क्यूब्स कर लिया है, और आप अपनी मर्ज़ी से कर सकते हैं, अच्छा डाइस कट भी कर सकते हैं, लेकिन मेरा अभी बिल्कुल भी इरादा नहीं था कुछ भी ऐसा करने का। मैंने कहा आप लोग भी तो घर वाले ही हैं माशाल्लाह, हमारे मेरे बहन भाई हैं, तो बस आपको दिखाने के लिए अच्छा सा कर लेती हूँ। अभी मेरा कोई ऐसे शोशा करने का इरादा नहीं था कि मैं बिल्कुल सिर्फ डाइस कट करती और फाइन कट करती और उसके बाद जो एक्स्ट्रा बच जाता उसको बॉयल करती। इसका ना मेरे पास बिल्कुल भी अभी टाइम नहीं है आजकल। बस मैं आप लोगों के लिए रेसिपीज़ डेली बेसिस पे शेयर कर रही हूँ, कोशिश है मेरी कि शेयर करूँ, और बाकी फिर यह है कि अल्लाह ताला मालिक है, कहाँ तक वीडियो पहुँचती है, शेयर होती है, आप लोग करते हैं नहीं करते हैं, पसंद करते हैं नहीं करते हैं, वो आप लोगों की मर्ज़ी है। लेकिन मुझे काम करने में बहुत मज़ा आने लगा है माशाअल्लाह, क्योंकि मैंने इसका थोड़ा सेटअप भी चेंज कर लिया, आप देख रहे हैं, और आदत हो जाती है शायद इसकी, और मैं थोड़ी हूँ भी ज़िद्दी इस मामले में कि मुझे अच्छा लगता है कि मैं काम को अपने बहुत बेहतर तरीके से करूँ, इससे बेहतर कि मैं दूसरे लोगों में इधर से उधर बातें हों, ये हो वो हो, उससे बेहतर है कि मैं अपने काम को बेहतर करूँ। और इस तरह मुझे सीखने को बहुत मिला माशाल्लाह। चलिए जी, आज आपसे बातें करते करते मैंने क्या किया है, Phool Gobi जो है ना उसको भी कट कर लिया है, मोटा मोटा रखा है। सब्जियाँ और मैं भी बहुत शौक़ से खाती हूँ और घर में बच्चे भी बहुत शौक़ से खाते हैं, और नान नहीं खाते, लेकिन यह है कि इसलिए जो है ना मैं उस अपने लिहाज से रखती हूँ, क्योंकि बच्चे को वही आदत होगी जो कि मैं करवाऊँगी। तो मुझे तो मोटे मोटे तरीके की ना बहुत Phool Gobi पसंद है, बहुत ही पिसी हुई पसंद नहीं है, छोटी छोटी पसंद नहीं है उसके फूल ना, तो उसी हिसाब से मैंने रखा है। और इसको ब्लांच कर लेंगे तो फिर सारा बस अच्छा सा हो जाएगा। और यहाँ पे गाजर भी कट हो गई हैं, इसको पील ऑफ कर लेंगे। गाजर जो है ना असल में बहुत अच्छी है आइस के लिए, और विटामिन ए बहुत भरपूर मिकदार में होता है इसमें। Shimla mirch का मैंने एक लिया है, मतलब एक Shimla mirch ली है, और सब्जियां बस इसी हिसाब से ली हैं कि बहुत ज़्यादा भी ना बन जाए और बहुत कम भी ना हो, बस इस्तेमाल हो जाए अच्छे से। तो हार्ड वेजिटेबल में जो है वो आलू आ गया, Phool Gobi आ गई और गाजर आ गया, ठीक है। इनको हमने अलग कर दिया, एक एक इक्वल क्वांटिटी हो तो बहुत बेस्ट है। आलू मैंने थोड़े ज़्यादा डाल दिए थे इसलिए कि डबल क्वांटिटी, अगर आधा का आधा कप लिया है ना Phool Gobi और गाजर, तो आलू थोड़े से 1 कप कर लिए, क्योंकि बच्चे बहुत शौक से खा रहे होते हैं। अब आपने ये नोट किया होगा कि मैंने गार्लिक को अलग प्लेट में रखा है क्योंकि सॉफ्ट है, और जो Shimla mirch है उसको भी अलग रखा है क्योंकि सॉफ्ट है, क्योंकि एंड में जानी है ना। उसके अलावा जो लेमन है इसको भी कट करके मैंने रख दिया है, ये भी एंड में जाएगा। अब ये जो वेजिटेबल है ना इसको हम ब्लांच करेंगे, यानी बॉयल कर लेंगे। और यहाँ पे वोक में यानी कि हम ऑयल डाल के, और बहुत ज़्यादा ऑयल नहीं, प्याज को फ्राई करेंगे।
प्याज को फ्राई करने का सबसे अच्छा टिप मैं आपको हमेशा दे चुकी हूँ कि कवर करके फ्राई करें। तो अगर फुल फ्राई करना है, सौते करना है, गोल्डन करना है, ब्राउन करना है, जिस तरह से भी आपने करना है ना, ढक के जब कर करेंगे ना बहुत अच्छा इसका रिस्पॉन्स मिलता है। और उसके बाद यहाँ पे मैंने garlic भी ऐड कर दिया है, सारा जो भी जितना रिक्वायर्ड था। उसके अलावा Zeera डाला है और सारी क्वांटिटी आपको डिटेल जो है ना डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। इसको बस हल्का सा सौते करना है, बहुत ज़्यादा सा गोल्डन या ब्राउन नहीं करना है, लेकिन कवर करके करना है। कवर करके करने से ना बहुत अच्छा रिस्पॉन्स अनियन का आता है और खुशबू भी जो है वो कायम दायम रहती है, पूरे घरों में नहीं फैलती। और यहाँ पे हमने ऐड कर दिया दालचीनी पाउडर और इसमें ऐड किया है जी नमक as per need, उसके अलावा चीनी, उसके अलावा धनिया पाउडर, Haldi पाउडर और चिली फ्लेक्स, ठीक है, और जिंजर पाउडर यानी कि अदरक का पाउडर। अदरक को मैंने ऊपर से नहीं डाला या चॉप करके नहीं डाला या पेस्ट नहीं डाला, पाउडर डाला है। उसके अलावा ये आपने साग देखा था, वो भी मैंने ऐड कर दिया है क्योंकि पानी अभी ऐड नहीं किया, लेकिन पानी ऐड करना है क्योंकि पाउडर स्पाइसेस है ना, अगर बहुत ज़्यादा देर ऑयल में जले रहेंगे ना तो वो जल जाएंगे। तो इसलिए मैंने क्या किया है जी कि उसको डाल के ना Palak को और कवर करके पका लिया है। अच्छा, आप चाहें तो लीव भी रख सकते हैं। आप देखें यहाँ पे जो हार्ड वेजिटेबल थी वो बॉयल हो गई हैं, तो बॉयल या ब्लांच जिसे कह सकते हैं, आठ मिनट के लिए या पाँच मिनट के लिए इसको पका लें। आप ज़रूरत देख लें कितनी है, बहुत ज़्यादा बड़ी है तो थोड़ा ज़्यादा टाइम ले लेंगी, और फुल नहीं करना है, थोड़ा एक परसेंट रहने देना है और ताकि अच्छा सा इसमें कुक हो जाए। उसके बाद ये मिक्स कर देंगे हम Palak के मसाले में जो कि हमने कुक कर लिया है बहुत अच्छा सा। और बस इसको मैं इतना कुक करूँगी पाँच मिनट कि ये रच बस जाएगा आ, सारा कुछ ना। इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया है क्योंकि नीचे से लग रहा था, मुझे ऐसा फील हुआ कि नीचे से लग रहा है, तो इसको जो है ना जलना नहीं चाहिए। नॉन स्टिक में वैसे जलता नहीं है, लेकिन फिर भी थोड़ा सा ख्याल कर लेना बेहतर होता है। और ये देखें जी, ऑयल बड़ा मज़ेदार सा ऊपर आ गया है और खुशबू बहुत अच्छी सी आ रही है। वो तो आप बनाएंगे ना आपको पता चल जाएगा, और नहीं बनाएंगे तो नहीं पता चलेगा। अब यहाँ पे मैंने Green chili ऐड कर ली है। चिली फ्लेक्स की मिकदार मैंने बहुत कम रखी है क्योंकि बच्चे जो है ना वो फिर खाना नहीं चाहते, और मेरा सारा जो रुझान होता है वो बच्चों पे मुश्तमिल होता है कि बच्चे बहुत शौक़ से खा लें। और मैं बोल बोल के बहुत थक गई हूँ। अच्छा जी, यहाँ पे जो है ना हरी मिर्च को थोड़ा सा कट करके डाला है। आ, हरी मिर्च में विटामिन सी होता है जो कि बच्चों के लिए इम्यूनिटी के लिए बहुत अच्छा है, बूस्ट करता है। और लेमन में भी विटामिन सी होता है, ये भी ऊपर से स्क्यूज़ कर दिया है जी। Shimla mirch भी ऐड हो गई है और चूल्हा अब बंद हो गया है क्योंकि अब चूल्हे का काम नहीं है। अगर चूल्हा अगर बंद नहीं करेंगे तो क्या होगा जी, जो Shimla mirch है ना वो सॉफ्ट हो जाएगी। तो यहाँ पे डाला है क्रीम, और क्रीम को डालने के बाद हमने कवर कर दिया और थोड़ी देर के लिए इसको ऐसे छोड़ देंगे दो मिनट के लिए। लेकिन चूल्हा बंद है, चूल्हा बंद करने के बाद मैंने ये चीज़ें की हैं, ठीक है, यानी कि क्रीम डाली है और लेमन डाला है, Shimla mirch और हरी मिर्च जो है वो डाल दी थी।
अच्छा, अब ये हरा धनिया है, हरा धनिया जो है वो मैं डालूँगी, स्प्रिंकल करूँगी। और आप चाहें तो पुदीना भी कर सकते हैं, लेकिन मैंने हरा धनिया के ऊपर से थोड़ा सा स्प्रिंकल कर दिया है, सॉरी ड्रिज़ल कर दिया है जी क्रीम। और ये मज़ेदार सी मिक्स वेजिटेबल तैयार हो गई है। और बस बहुत इंजॉय करें आप, नान के साथ खाएं, राइस के साथ खाएं। मैं राइस के साथ पसंद करती हूँ, बॉयल्ड राइस के साथ या फिर फ्राइड राइस के साथ। और अगर आप नान रोटी के साथ भी खा सकते हैं। दावतों में रखेंगे वो तो दोनों चीज़ें होती हैं हमेशा, अमूमन अमूमी तौर पे कि हर चीज़ ही होती है, चावल भी होता है, रोटी, जो लोग जिसके साथ पसंद करें। लेकिन ये बेसिकली दावत की रेसिपी है और बहुत मज़े की रेसिपी है। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अगर आपको अच्छी लगे तो मुझे कमेंट बॉक्स में दुआएं ज़रूर दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।